Okay students, हम लोग पढ़ रहे थे Algebraic, Expression and Identities जिसमें से हमारा exercise 9.1 and 9.2 complete हो गया है और introduction video जिसमें हम लोग light term क्या है, unlike term क्या है, expression क्या है Algebraic, Expression का identities क्या क्या है, है ना और हम लोग इससे related monomial binomial, trinomial इसका introduction part देख चुके है, अगर आप लोग नहीं देख रहे होगे तो description box में link है, आप लोग देख सकते है ठीक है, और playlist में भी है अब हम लोग श्टार्ट करेंगे exercise 9.3 ठीक है, exercise 9.3 में भी हम लोग जैसे exercise 9.2 में product find कर रहे थे ना, multiply कर रहे थे वही है, same to same, ठीक है, कोई भी इसमें problem नहीं है, देखो हम लोग इसमें multiplication ही find करना है, question number 1 में ही, देखो, 4P को multiply करना है, Q plus R से ठीक है, multiply कर देंगे देखो, कैसे multiply करेंगे हैं, solution लिख देते है, 4P को multiply कर रहे है, इन बोथ number से, Q plus R, इसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है, क्योंकि यह two parts में divided है, और यह 4P अगर मैं इसको छोड़ दूँ, और इस सिर्फ 4P को पुछू क्या है, तो आप लोग इसको बोल सकते हो कि यह monomial है, ठीक है, लेकिन यहाँ अगर इसको छोड़ के हम लोग मैं इसको पुछू कि Q plus R क्या है, तो यह क्या है, बाइनोमियल है अगर यहाँ बीचो प्लस रगा रहता और ब्रेकेट उपन रहता, तो यह ट्राइनोमियल बन जाता, ठीक है, तो देखो 4P को हम लोग मल्टिप्लाई करेंगे Q से फिर यहाँ कुछ नहीं है तो प्लस है, प्लस को प्लस से मल्टिप्लाई करेंगे प्लस, फिर इसी 4P को मल्टिप्लाई करेंगे R से, ठीक है, देखो, इसी 4P को मल्टिप्लाई करेंगे Q से, मल्टिप्लाई का साइन पी क्यू रहता तो हम लोग इसको add कर देते, लेकिन यहां हमारा expression अलग-अलग है, इसले हम लोग इसको add नहीं कर सकते, ठीक है, अब हम लोग देख लेते हैं इसी का question number 2, question number 2 में क्या दिया है, देखो, a, b को multiply करना है, a minus b से, देखो, इसमें कैसे multiply करेंगे, इस a, b को multiply तो plus, minus, minus करेंगे, फिर a, b को multiply करेंगे, b से, same ऐसे, a, b को multiply करेंगे, a से, फिर इस a, b को multiply करेंगे, b से, लेकिन sign को त्यान देना है, यहां पस, plus, minus, minus करना है, जैसे हम लोग प्लस, plus, plus के थे, same वही procedure चलेगा, ठीक है, अब देखो, यहां भी a है, यहां भी a है, तो a into a, तो a square लिख सकते हैं, और b को b लिख देंगे, फिर वैसी minus, यहां b है, और यहां भी b है, तो b square लिखेंगे ही a का a, अब देखो, यहां a square भी है, और यहां a b square है, यहां a b square है, यानि कि फिर से अलग-अलग है, unlike term है, तो बस इतना ही करके, हम लोग को छोड़ देना है, यह को multiply करेंगे, पहले हम लोग 7a square b से, फिर यहां plus है, और यहां भी कुछ नहीं है, तो plus है, तो plus into plus plus होगा, फिर b से multiply करेंगे, हम लोग 7a square b square को, अब multiply कर देंगे, a और a सेम सेम है, इसलिए a to the power 3 लिख सकते हैं, 7 का तो 7 लिखेंगे ही, कुछ नहीं नंबर है तो 1 है, तो 7 7a square से multiply करेंगे, तो power multiply में power add होता है, तो इसके power में कुछ नहीं है, तो 2 plus 1, 3 हो जाएगा, और b खा b, फिर वैसे ही हम लोग, यहां कुछ नहीं है, नंबर तो 1 है, तो 7 लिखेंगे, अब हम लोग को पता है कि power add होता है, अगर सेम सेम expression है, तो यहां a square तो यहां नहीं है, a square को a square लिख दिये, यहां b square है, और यहां b to the power 1 है, यानि कि power add होगा, क्योंकि multiply कर रहे हैं, तो 2 plus 1, 3, तो यहां 7a to the power 3, b है, और यहां 7a square, b to the power 3 है, तो हमारा expression अलग-अलग है, नंबर से में है, लेकिन expression अलग-अलग है, तो बस इतनी करके हम लोग को छोड़ देना है, ठीक है, अब हम लोग देख लेते हैं, इसी का question number third, यहां पास हमारा a plus b, एचा sorry, यहां b square था न, b square मेरे से छूट गया था है, अब देख लेते हैं, question number 4, question number 4 में क्या दिया है, a square minus 9 को multiply करना है 4a से, यहां multiply कर देंगे 4a से, तो देखो a square को multiply करना है, हम लोग को 4a से, फिर 9 को multiply करना है, 4a से, a square को multiply करना है, 4a से, फिर minus 9 को multiply करना है, 4a से, तो देखो, यहां 1 है, तो 4, 1 जा 4 हो गया, a square को a से multiply करेंगे, तो तू दी पावर 3, है ना, 2 प्लस 1, 3, फिर 9, 4 जा, 36, a का a, यह हो गया हमारा answer, ठीक है, अब वह सी हम लोग बना लेते हैं, question number 5, question क्या द ठीक है, अब ऐसा ही हम लोग बनाएंगे, question number 2, complete the table वाला, ठीक है, तो अभी हम लोग को फर्स एक्स्प्रेशन को second एक्स्प्रेशन से product करना है, मतलब multiply करना है, तो हम लोग इसको multiply करेंगे, तो इसको क्या लिख सकते हैं, देखो, हम लोग इसको लिख सकते हैं, a into b, देख फिर plus into plus plus, a into c, ac, plus into plus plus, a into d, ad, बस multiply के हैं, a into b, a into c, a into d, यही answer आ जाएगा हमारा, वैसी question number 2 में भी गना लेंगे, हम लोग एक्स प्लस y माइनस 5 को multiply करना है, किससे second expression, 5xy से, यहाँ पस हम लोग मल्टिप्लाई कर देंगे, देखो, x से multiply करेंगे सबसे पहले, 5xy को, फिर plus लिख देंगे, क्योंकि plus है, फिर y से multiply करेंगे, 5xy को, फिर यहाँ minus है, तो minus 5 लिख देंगे, फिर multiply करेंगे, 5xy से, तो multiply कर देंगे, यहाँ कुछ नहीं है, 5,1 जा 5, x into x, x square, यहाँ तो y नहीं है, तो y का y ही लेने देंगे, फिर यहाँ पास भी कुछ नहीं है, नंबर त अब हम लोग देखेंगे क्या कोई expression match कर रहा है कोई सा भी expression match नहीं कर रहा है क्योंकि यहाँ x square है तो यहाँ only x है यहाँ y है तो यहाँ only y square और xy तो बिल्कुल ही अलग है तो यानि कि हम लोग इसको आगे और solve नहीं कर सकते हैं तो यही हो जाएगा हमारा answer वैसी question table number 3 देख लेते हैं देखो p को multiply करना है हम लोग को 6p square minus 7p plus 5 से इसको भी multiply कर देते हैं देखो p से multiply करेंगे 6p square को फिर यहाँ plus का sign है ना plus minus minus p से multiply करेंगे 7p को फिर से plus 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 हुआ p को multiply करेंगे 5 से तो यहाँ कुछ भी number नहीं है मतलब 1 है 6 1 जा 6p into p square p to the power 3 पावर एड़ हो गया 2 plus 1 3 फिर वैसी कोई number नहीं है तो 1 7 1 जा 7 p से p को multiply करेंगे तो p square क्योंकि 1 into 1 plus 1 2 हो जाएगा फिर p into 5 करेंगे तो यहाँ कोई भी number नहीं है तो 1 है तो 5 1 जा 5 p का p तो देखो फिर से p अलो आगे solve नहीं कर सकते यहीं अजाएगा वैसी हमनों question number 4 भी बना सकते है 4 p square q square को multiply करना है हम लोग को p square minus q square से तो इसको भी multiply हम लोग ऐसी कर सकते है एखो 4P square Q square को multiply करेंगे P square से फिर से plus minus minus कर देंगे फिर इसी 4P square को multiply करेंगे Q square से 4P square Q square को multiply कर रहे है हम लोग Q square से तो यहाँ minus कैसे आया समझे आया plus को minus से multiply किया तो minus आया अब देखो multiply करेंगे यहाँ कुछ नहीं है तो 1 है 4 1 जा 4 यहां P² है, यहां भी P² है, यानि कि 2 प्लस 2, 4 और Q² तो कहीं नहीं है, इसलिए Q² का Q² फिर वैसे यहां कोई भी नंबर नहीं है, मतलब 1, 4, 1, 4 यहां हम लोग देखे, P² इस वाले term में नहीं है, तो P² को P² लिख देंगे यहां Q² है, यहां Q² है, तो एड़ कर सकते हैं, पावर को, क्योंकि multiply है, 2 प्लस 2, 4, तो हम लोग यहां देखे, P² है, लेकिन यहां P² प्लस 2, 4 है, लेकिन यहां P² प्लस 2, 4 नहीं है, यानि कि मतलब क्या होता है, multiply ही है, ठीक है, इसका मतलब multiply ही होता, और लगा दोगे, तो भी कोई problem नहीं है, तो A को multiply करेंगे सबसे पहले, A, B, C से, फिर प्लस B को multiply करेंगे, फिर से, A, B, C से, फिर प्लस C को multiply करेंगे, A, B, C से, तो A को a b c से multiply करेंगे तो a square b c आएगा फिर plus b को a b c से multiply करेंगे तो a b into b b square c आएगा फिर a का तो a ही रहेगा b का b ही रहेगा c into c करेंगे तो c square आएगा ये हो जाएगा हमारा answer क्योंकि फिर से expression match नहीं कर रहा है ठीक है तो हमारा table complete हो गया अब हम लोग देखते है question number 3 इसमें भी हम लोग को product ही करना है question number 3 में भी a square को multiply करेंगे 2 a to the power 22 into 4 a to the power 26 है तो देखो यहाँ कोई सा भी number नहीं है मतलब 1 है अब सब में same expression है sorry a a a है multiply करेंगे 1 2 जा 2 हो जाएगा 2 4 जा 8 हो गया अब यहाँ a to the power 2 है यहाँ a to the power 22 है यहाँ a to the power 26 है a a a सारा expression सेम है यानि कि power add कर देंगे तो 2 plus 22 plus 26 कर देंगे तो 8 22 plus 2 24 24 plus 6 क्या हो जाएगा 6 plus 4 10 50 आजएगा यनि कि 8 to the power 50 आएगा ठीक है तो हमारा इसका answer क्या आ गया 8 a to the power 50 क्योंकि यहाँ भी a था यहाँ भी a था यहाँ भी a था और multiply कर रहें तो power add हो जाएगा यहाँ फॉर्मूला हम लोग पढ़ चुके है a to the power m into a to the power n into a to the power o is equal to am plus n plus o तो वही चीज़ यहाँ किये हैं हम लोग power को add कर दिये है अब ऐसी question number 2 में भी कर सकते है यहाँ पस क्या दिया है 2 upon 3 xy को multiply करना है minus 9 upon 10 x square y square से इसमें भी number को number से multiply करेंगे plus minus minus हो जाएगा 9 2 जा 18 3 10 जा 30 अब multiply करेंगे x को x square से तो power add होगा यहाँ 1 है यहाँ 2 है तो 3 हो जाएगा फिर power add होगा यहाँ 1 है यहाँ 2 है यहाँ 3 हो जाएगा इसको हमने और divide कर सकते है 6 3 जा 18 6 5 जा 30 तो answer क्या आएगा minus 3 by 5 x to the power 3 y to the power 3 यहाँ जाएगा answer ठीक है वैसी question number 3 को भी बना सकते है minus 10 upon 3 से p q to the power 3 को multiply करेंगे 6 upon 5 p to the power 3 q से इसको multiply करेंगे पहले number को number से तो plus minus minus होगा 6 10 जा 60 5 3 जा 15 फिर इसको p को p to the power 3 से तो 4 हो जाएगा फिर q to the power 3 को q से तो 3 plus 1 4 हो जाएगा इसको और divide कर सकते है 15 1 जा 15 15 4 जा 60 तो क्या answer आया minus 4 p to the power 4 q to the power 4 हो जाएगा answer ऐसी question number 4 भी बना सकते है देखो यहाँ पस गया दिया है x into x square into x to the power 3 into x to the power 4 पावर एड़ हो जाएगा यहाँ पस कुछ भी नहीं है पावर नहीं है मतलब 1 है यहाँ 2 है यहाँ 3 है यहाँ पस 4 है तो क्या आएगा x to the power 2 plus 1 3 3 plus 3 6 6 plus 4 10 तो यह हो जाएगा हमारा answer ऐसे जब ही कर सकते है जब expression क्या हो सेम हो अगर माले ऐसे दे देता x into y into z तो इसको multiply करके लिख देते x, y, z ठीक है और वही चीज़ अगर x into x into x दे देता तो आप लोग पावर एड़ कर देते 1 plus 1 plus 1 तो 3 आता ठीक है अब देख लगते हैं हम लोग question number 4 question number 4 में क्या दिया है simplify 3x, 4x minus 5 and its value इतना दिया हुआ है एक बार हम लोग को x का value 1 रखना है एक बार x का value 2 रखना है तो देखो question सबसे पहले लिख लेंगे question number 4 का ए 3x, 4x minus 5 plus 3 हम लोग को इसमें रखना है question number 1 के हिसाब से x is equal to 3 value put कर देंगे ठीक है 3 पिर bracket है, फिर 4x है, पिर 3 पिर bracket close 3 अब solve करेंगे 3, 3 जा 9 अब इसको solve करेंगे 4, 3, 2L minus 5 plus 3 सबसे पहले bracket solve होता है 12 में से 5 minus होका तो क्या आएगा 7 आएगा फिर plus 3 अब इसको multiply करेंगे 97 क्या हो जाएगा 63 और यहाँ पास प्लस 3 बचाए तो 63 प्लस 3 क्या हो जाएगा 66 यह हो गया answer ऐसे ही question number 1 का ही हम लोग को बनाना है question number 2 इसमें हम लोग को क्या put करना है x equal to 1 by 2 तो हम लोग यहाँ पास रखेंगे x equal to 1 by 2 पहले question लिख लेते हैं 3x 4x minus 5 plus 3 जहाँ जहाँ x है वहाँ वहाँ रखेंगे 1 by 2 तेहां रख दिये 1 by 2 फिर यहाँ पास रख दिये 1 by 2 फिर यहाँ plus 3 तो multiply करेंगे 3 1 जा 3 by 2 हो जाएगा 4 1 जा 4 by 2 minus 5 plus 3 ठीक है अब हम लोग इसको और solve कर सकते हैं देखो यहाँ पास हम लोग क्या ले लेते हैं सबसे पहले LCM ले लेते हैं यहाँ पास हम लोग देखो हम लोग यहाँ पास कर सकते हैं upon 1 ले लेते हैं 3 by 2 का 3 by 2 2 और 1 का LCM 2 आया 2 से 2 cancel हो 1 आया 4 1 जा 4 फिर 1 और 2 का divide करेंगे तो 2 आएगा उसको multiply करेंगे 5 से तो 10 plus 3 फिर 3 by 2 लिक लिए 4 में से 10 minus करेंगे तो क्या आएगा minus 6 by 2 फिर plus 3 अब multiply कर सकते हैं plus minus minus 6 3 जा 18 2 2 जा 4 plus 3 फिर इसको हम लोग डिवाइड कर सकते हैं ठीक है तो 2 2 जा 4 2 9 जा 18 तो क्या आया answer हमारा minus 9 by 2 plus 3 इसको और solve कर सकते हैं upon 1 करके 2 और 1 का LCM 2 आएगा 2 से 2 divided 1 आया फिर इसको भी डिवाइड करेंगे तो 6 आएगा ठीक है अब 9 में से 6 minus करेंगे तो minus 3 by 2 आएगा इसका answer ऐसे भी आ सकता है या फिर आप लोग चाहो तो पहले इसको multiply कर लो इसी को आप लोग ऐसे भी कर सकते हो 3x को पहले इसको multiply कर देंगे तो 4 3 जा 12x आजाएगा फिर plus minus minus 5 3 जा 15x प्लस 3 तो 12x में से 15x जाएगा यह similar x x है तो minus करेंगे तो क्या आएगा हमारा minus 3x प्लस 3 अब इसमें आप लोग डायरेक्ट इसका value रख सकते हो minus 3 x का value कितना है 1 by 2 प्लस 3 इसको multiply करेंगे minus 3 by 2 प्लस 3 फिर LCM लोग तो आप लोग का यही answer आजाएगा जैसे यहां रहा है 2 2 से 2 cancel हुआ तो minus 3 3 2 जा 6 6 में से 3 minus करेंगे तो हमारा answer का आएगा 3 by 2 तो इससे भी यही answer आजाएगा हमारा अगर आपनों पहले ऐसे solve कर लो तो ठीक है अब देख लेते हैं हम लोग question number b का ही question number 4 का question number b इसमें भी हम लोग को क्या करना है simplify ही करना है यहाँ पस देखो question number b में भी दिया है a a square plus a plus 1 plus 5 को हम लोग को simplify करना है वैसी a का value रखना है और a का value रखना है यहाँ भी a का value रखना है पहले इसको solve कर लेते हैं हम लोग शाहें तो कर सकते हैं तो a को a square से multiply करेंगे तो a to be power 3 फिर a को a से multiply करेंगे a square फिर a को 1 से multiply करेंगे a plus 5 देखो तीनों में यहां भी a है यहां भी a है यहां लेकिन इसका जो power है वो unlike term है मतलब अलग-अलग है तो हम लोग इसको और solve नहीं कर सकते हैं अगर सेम रहता तो और solve कर सकते थे ठीक है तो अब हम लोग इसमें सिर्फ value रखेंगे value क्या दिया है question number 1 में a का value हम लोगो 0 रखना है तो 0 रख दिये हैं पस 0 रख दिये a के place में क्या रख दे रहे हैं हम लोग 0 रख दे रहे हैं ठीक है तो देखो 0 का तो 0 ही होगा तो answer क्या आएगा हमारा 5 आएगा वैसे ही question number 2 में इसी का दिया है a का value 1 रखने तो a का value 1 रख देते हैं देखो यहाँ पस इसी में रखना है क्योंकि हम लोग multiply अल्रेडी कर चुके है तो a का value क्या रखेंगे 1 तो 1 रख दिये ठीक है जहाँ जहाँ a है वहाँ महां क्या रख दिये 1 तो 1 to the power 3 1 और यहाँ पस क्या आएगा 5 तो 5 plus 3 8 आजाएगा वैसे ही third में क्या दिया है a का value रखना है minus 1 तो जहाँ जहाँ a है वहाँ महां क्या रख देंगे minus 1 रख देंगे ठीक है यहाँ पस रख दिये minus 1 अब देखो minus 1 to the power 3 है तो odd number रहता है तो minus में ही answer आता है और यह even number है तो minus 1 into minus 1 plus हो जाएगा और यहाँ plus minus minus हो के 1 plus 5 ठीक है तो यहाँ पस minus 1 है यहाँ plus 1 है cancel हो जाएगा 5 में से 1 minus करेंगे तो answer क्या आजाएगा 4 आजाएगा यह minus 1 plus 1 cancel हो गया तो क्या बचा 5 minus 1 minus करेंगे तो 4 आएगा ठीक है अब हम लोग का question number 4 complete हो गया अब question number 5 है इसमें हम लोग को क्या करना है add करना है और subtract करना है तो question number 4 का question number 5 में दिया है p p minus q q फिर कॉमा दिया है फिर q q minus r फिर r r minus p इसको हम लोग को क्या करना है add करना है ठीक है add करने से पहले हम लोग इसको first expression को first expression लिख देते है second expression और third expression ठीक है first expression को multiply करेंगे p into p p square p into p q p q और plus minus minus अब इसको multiply करेंगे q square फिर इसको multiply करेंगे तो qr ऐसी इसको multiply करेंगे r square इसको multiply करेंगे minus rp अब इसको हम लोगों करना क्या है add करना है ठीक है अब add करने के लिए आप लोगों को पता है expression same होना चाहिए उसको उसी के नीचे लिश सकते है first expression क्या है p square minus pq अब हम लोग देख रहे हैं यहाँ पास q square minus qr है यहाँ पास उपर में q square qr है ही नहीं अब नीचे वाले में देख रहे है r square minus rp है तो हम लोग देख रहे हैं कि सारा का सारा expression क्या है अलग-अलग है तो उसको हम लोग साइड मे लिख देंगे इस side क्योंकि कुछ भी नहीं है तो side मे लिख सकते है q square minus qr अब यह बाला भी expression match नहीं कर रहा है तो उसको भी side मे लिख देंगे r square minus rp तो answer क्या आएगा p square minus pq इसके नीचे कुछ भी नहीं है फिर इसके नीचे भी कुछ भी नहीं है तो q square minus qr और इसके नीचे भी कुछ नहीं था तो r square minus rp यही आजाएगा हमार answer क्योंकि expression match ही नहीं कर रहा है ठीक है अब ऐसी question number 5 का b number है add करना इसको भी 2x को z minus x minus y and 2y z minus y minus x पहले तो multiply कर लेते हैं इस expression को 2x को z से multiply करेंगे 2x z फिर plus minus minus 2 2x into x x square फिर plus minus minus 2xy यह first expression को multiply कर दी अब second को भी multiply करते हैं देखो 2y को z से multiply करेंगे तो 2y z ठीक है फिर plus minus minus होगा 2y को y से multiply करेंगे 2y square फिर plus minus minus होगा 2y को x से multiply करेंगे 2y x अब इसको हम लोग को add करना है add करने के लिए फिर से arrange करेंगे लिख देते हैं 2x z minus 2x square minus 2xy फिर्स्ट एक्सप्रेशन लिख लिए है अब second expression में देखेंगे कि इसमें कुछ मैच कर रहा है की नहीं करेंगा तो फिर से अलग-अलग लिखना पड़ेगा तो हम लोग देखें यहाँ पास x y है और यहाँ पास भी x y है तो यह वाला तो मैच कर रहा है तो हम लोग यहाँ लिख देखेंगे x y को x y के नीचे minus 2 y x या फिर x y एकी बात है अब y square वाला टर्म उपर कहीं नहीं है नहीं y z वाला टर्म नहीं है तो इसको side में लिख देंगे 2 y square plus 2 y z अब इसको add कर देंगे इसके नीचे कुछ नहीं है 2 x z का 2 x z इसके नीचे भी कुछ नहीं है 2 x square minus minus क्या हो जाएगा plus हो जाएगा इसलिए 2 plus 2 4 दोनों में minus इसलिए minus लिख दिए 2 plus 2 4 y x या फिर x y दोनों लिख सकते हैं फिर minus 2 y square 3 l l minus 4 m plus 5 n को multiply from subtract करना है 4 l 10 n minus 3 m plus 2 l से तो आप लों को पता है from वाले को पहले लिखते हैं और क्योंकि subtract करें पहले तो multiply कर लेते हैं 3 l को l से पहले multiply करें first expression को 3 l को l से multiply करेंगे 3 l square plus minus minus 4 3 j 12 l into m l m फिर से प्लस प्लस होगा 5 3 j 1 15 l into n l n फिर इसको भी multiply करेंगे 10 4 j 1 40 l into l l n फिर से प्लस माइनस 3 4 j 1 12 l into m l m फिर से प्लस का 4 2 j 8 l square l square हो जाएगा ठीक है अब subtract करने के लिए आप लोंको पता है second expression को पहले लिखना है क्योंकि from लिखा है तो second expression को पहले लिख लेते है 40 l n minus 12 l m plus 8 l square first expression को उसके नीचे लिखना है तो पहले l square को l square के नीचे यानि कि 3 l square को इसके नीचे l m वाले को l m के नीचे और l n वाले को l n के नीचे देखो इसमें सब मैच हो गया ठीक है अब add में हम लोगो पता है second expression का sign change करते है तो second expression ये वाला है ये first है ये second है इसका sign change करेंगे यहाँ plus है तो minus हो गया यहाँ minus हो गया और यहाँ पस हमारा क्या था plus था यहाँ minus हो गया अब हम लोगो इस sign को नहीं देखना है नीचे वाले sign को देखना है और उपर वाले को तो यहाँ plus है यहाँ minus है तो 15, 40 में से 15 को हम लोग minus करेंगे तो क्या आएगा 25 आएगा और यहाँ ln का ln क्योंकि greater value में plus है इसलिए यहाँ भी plus अब यहाँ plus minus है तो cancel हो जाएगा question number D को आप लोग बनाईएगा next वीडियो में इसको में बता दूँगी जब हम लोग exercise 9.4 पढ़ेंगे ठीक है और description box में जितना भी पढ़ाई उसको उसका वीडियो को डाल दूँगी